आज मैं गई थी नर्सरी और कुछ यूनिक पौधे खरीद करके लाई हूँ। तो मैं सोची कि मैं आप लोगों से वीडियो शेयर करूँ, मैं आप लोगों को बताऊँ कि पौधे कैसे हमें ख़रीदने चाहिए, किस वैरायटी के ख़रीदने चाहिए कि वो हमारी छत पे हमें अच्छा खासा हार्वेस्टिंग दे, बिल्कुल ज़मीन जैसा, और कैसे हमें लगाना चाहिए। तो चलिए शुरू हो जाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे channel my organic green garden. जैसा कि मैं अपने चैनल का नाम रखी हूँ तो मैं आप लोगों से यही कहना चाहूँगी कि फ्रेंड्स, नेचुरल चीज़ों से ही आप लगाव रखिए, नेचुरल चीज़ें डालिए, नेचुरल प्रयोग करिए। मैं ये नहीं कहती कि हर चीज़ नेचुरल ही आपको मिलेगी, लेकिन जितना हो सके आप रसायन से बचिए। जब आप अपने खुद गार्डनिंग कर रहे हैं, खुद मेहनत कर रहे हैं, तो आपको रसायन डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको दिखा देती हूँ, देखिए नर्सरी वाले यह कैसा छिड़काव किए हैं रसायन का। देखिए इसमें कोई ना कोई केमिकल डाले हैं जो कि इस पर चिपक गया है और ये हमारे पत्ते को ख़राब कर देगा बाद में। तो आपको मैं अब दिखाऊंगी कि हमें सबसे पहले तो मैं आपको वैरायटी बता देती हूँ कि मैं क्या-क्या लाई हूँ। और यह भी कहना चाहूँगी कि यदि आप छत पे फूल इस तरह के गुड़हल या कोई भी प्रकार के फूल लगाते हैं, कनेर लगाते हैं, गुलाब लगाते हैं, तो आपको कुछ फ्रूट्स के भी पौधे ज़रूर लगाने चाहिए। जैसा कि अगर आप लोग हमसे जुड़े होंगे तो देखे ही होंगे कि मैं बहुत सारे पौधे अपने छत पे लगाती हूँ, सबका इंजॉय करती हूँ और बहुत अच्छा मुझे रिजल्ट मिलता है। तो आज मैं देखिए लाई हूँ ये गुड़हल, पीला वाला गुड़हल है। यह है बारह मासी नींबू, कागजी नींबू जो मार्केट में मिलता है, छोटे वैरायटी का, पीला पीला रहता है, बहुत अच्छा होता है, उसका पतला छिलका होता है। तो कि मैं ये भी बताऊंगी कि कैसे आपको ख़रीदना चाहिए, कैसे आप पहचान करेंगे। और ये है सेब का पौधा जो कि हमारे यहाँ आसानी से हो जाएगा, क्योंकि सेब यहाँ पे हम लोगों के यहाँ जल्दी होता नहीं है, लेकिन यह वैरायटी ज़रूर होगा। तो यह सेब है हार्मन 99। इस सेब अगर आप ऑनलाइन भी मंगाना चाहें तो इसी वैरायटी का ही सेब मंगाइएगा। उसके बाद यह है भगवा अनार जो कि बड़े साइज का होता है और मार्केट में देखते होंगे आप लोग, मिलता है लाल वाला बड़ा साइज का वो अनार है। तो आप इस तरह का पौधा ज़रूर खरीदिए। तो मैं आपको पहचान बताऊंगी कि कैसे आपको पहचान रहेगा कि ये वही पौधा है। और यह है करौंदे का पौधा और यह है लेडी पपाया जो कि बहुत महंगा मिलता है और गमले वाला पपीता है। तो इसी तरह से कुछ पौधे मैं नीचे भी लाई हूँ जो रखी हूँ सोअर प्लांट्स है। तो उसके बाद मैं अब आपको बताऊंगी, ये बताऊंगी कि आप अगर पौधे खरीदें तो कैसा पौधा खरीदें। आप देख सकते हैं थोड़ा सा दस बीस रुपये महंगा ज़रूर होता है, लेकिन पौधे जब आप खरीदें तो थोड़ा अधिक ब्रांचों वाला खरीदें। जैसा कि मैं आप लोगों को कई बार कमेंट्स में भी बताती हूँ कि आप सिंगल ब्रांच का पौधा कभी ना खरीदें। यदि आप पौधे का ग्रोथ अच्छा देखना चाहते हैं। जैसे इसी पौधे को ही देख लीजिए, इतनी अच्छी ग्रोथ है तो कैसे है? तो इस तरह से जब आप शुरुआत में ही पौधे अच्छे लेंगे, जैसे इसकी ग्रोथ देख लीजिए, तो शुरुआत में जब आपको कुछ पौधे अच्छे रहेंगे तो फिर आप उसे आगे भी अच्छा बना सकते हैं। जैसे देखिए, ये पिछली बार हम एप्पल बेर का ही पौधा लगाए थे और आप इसकी ग्रोथ को देख लीजिए। कुछ तो हमारे लगाने का तरीका अलग है और कुछ जो है हम पौधे भी अच्छा देख करके ही लाते हैं। तो इस तरह का बर्तन मायने नहीं रखता। अगर आप छोटे बर्तन, बहुत बड़ा बर्तन नहीं है, महज ये पंद्रह बाई पंद्रह का ये जो है रिजेक्ट बर्तन है, इससे आप इस तरह का ग्रो बैग भी ले सकते हैं। और इसमें यह पौधा कितना बड़ा हो गया है, तो कैसे हुआ है यह सब हम आपको बताएंगे। और इससे हमें ढेर सारी फ्रूटिंग मिलती है। आप देख सकते हैं इसमें कितनी ज़्यादा फ्लावर्स आ रहे हैं और फ्रूट्स भी इसमें जो है फ्रूट भी बनना शुरू हो गया है। देखिए, और यह करीब एक पौधा हमको 20 केजी फल देता है, तो है ना अविश्वसनीय चीज़ कि छत पे इतना ज़्यादा हार्वेस्टिंग। उसी तरह से इस नींबू को देख लीजिए, यह है भी है कागजी नींबू, बारहमासी है और इसे देख लीजिए आप। तो हम बारहमासी पौधे को ही ज़्यादा प्रेफर करते हैं क्योंकि हमें हम नींबू एक ऐसा प्लांट होता है, एक ऐसा फल होता है जिसे हमें हमेशा नींबू की ज़रूरत हमारे किचन में पड़ती है। आप देख सकते हैं छोटे-छोटे से इतने ज़्यादा इसमें फल लिए हुए हैं, कुछ तो बड़े हुए हैं, कुछ छोटे हैं, कुछ अभी फूल आ रहे हैं, फल बन रहे हैं। आप देखिए, और लगाई कहाँ हूँ, बहुत ही छोटे बर्तन में लगाई हूँ और पूरा ग्रोथ से भरा हुआ है यह पौधा और चारों तरफ छोटे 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 आप देखिए बन रहे हैं। तो इस तरह से आप पौधे लीजिए कि आपको तुरंत ही उसका रिजल्ट मिले। यह सीताफल है, इसे भी देख लीजिए आप कितना ज़्यादा ग्रोथ किया हुआ है। और इस नींबू को देखिए, आप देख करके चौंक जाएंगे। देखिए इस नींबू के वैरायटी का नाम भी मैं आपको बता दे रही हूँ, तो ज़रूर आप इस नींबू को अपने घर में ग्रो करिए। इस नींबू का नाम है रेशमी नींबू। या अगर आप लगा देंगे कि तो प्रतिदिन यदि आप इसको दो ठो भी तोड़ते हैं, दो या तीन नींबू का खर्च हमारे घर में बहुत बड़ा परिवार है तो तीन दो लगेगा, नहीं तो एक नींबू भी हमारे यहाँ पर्याप्त होता है। तो आप एक नींबू प्रतिदिन तोड़ेंगे तो भी ये ख़त्म नहीं होगा। देखिए कितना ज़्यादा ये फ्रूटिंग किया हुआ है प्योर ऑर्गेनिक तरीके से, और लगा किस चीज़ में है, टब में। तो आप छत पे लगा करके आप बाज़ार के नींबू से खरीदने से बचे रहेंगे।
तो आइए अब फिर टॉपिक पे बात करते हैं कि सबसे पहले हम आपको देखिए बताएँगे, यह है पीला वाला गुड़हल। हमारे पास लाल तो कई वैरायटी का है, पीला नहीं था तो हम पीला लेकर के आए और देखिए सब में कली बनी हुई है, ठीक है। और पीले गुड़हल की पहचान उसका पत्ता होता है। मैं बताई ना आपसे कि आप इसकी पहचान कैसे करेंगे। तो ये पत्ते देख लीजिए, इसका पत्ता बिल्कुल भी चिकना होता है और वो जो गुड़हल रहता है, जो कॉमन गुड़हल हम लोग लगाए रहते हैं, उससे यह बिल्कुल अलग है। तो आप पत्ते देख, आप देख लीजिए ध्यान से, पत्ते देख करके आप पहचान जाएँगे। और इसकी मिट्टी देखिए, ये जो ये पौधा हमारे यहाँ का नहीं है, यह पौधा बाहर की मिट्टी में बना हुआ है। देखिए लाल मिट्टी का यह पौधा है, तो इस तरह का ये हाइब्रिड गुड़हल है। तो इस तरह की मिट्टी में ये वो लोग कोकोपीट वगैरह डाल करके इसको लगाए रहते हैं। तो इस तरह आप पहचान कर लीजिएगा। देसी गुड़हल बिल्कुल सादे मिट्टी में इस तरह से रहता है, लेकिन ये जो बाहर के पौधे होते हैं वो इस तरह की मिट्टी में कोकोपीट ज़्यादा हाइब्रिड वाले पौधों में कोकोपीट पड़ा रहता है। तो इसकी कीमत मैं आपको बता दे रही हूँ, ये करीब सत्तर अस्सी रुपये का, अस्सी रुपये का ये पौधा है। तो आप ज़रूर अपने यहाँ इस पौधे को लगाइए। या और देखिए इसकी पहचान क्या है कि अगर आप एक सिंगल ब्रांच का पौधा लेंगे तो क्या होगा कि उसको आप कितने बहुत आपको बहुत समय लग जाएगा उसको घना करने में। तो देखिए हम शुरू में ही देख करके लाते हैं। अगर हम सिंगल ब्रांच का लिए होते तो करीब पचास साठ रुपए में वो हमें मिल गया होता, लेकिन हम दस बीस रुपए के खातिर पौधे को जो है ख़राब नहीं करते। तो देखिए आप कितने ब्रांच इसमें, one two three four five, इस तरह से बहुत सारे ब्रांच हैं। तो शुरू में ही अच्छे पौधे आप देख, और हेल्दी प्लांट है, देखिए कली भी बनी हुई है। तो आप इस तरह से पौधे की पहचान करके लीजिए। आप कई ठो पौधे देखिए नर्सरी वालों के यहाँ और फिर अपने खुद, ताकि उनको ये लगे कि इनको जानकारी है। दूसरी चीज़ आप ये देखिए, ये बारहमासी नींबू है, तो इसके जो है पत्ते आप देख सकते हैं, इसके पत्ते थोड़े अलग, वो नींबू से थोड़े से अलग आपको दिखेंगे। और दूसरी चीज़, थोड़ा सा विश्वास पात्र नर्सरी में यदि आप जाएँगे या तो फिर आप ऑनलाइन मंगाएँ तो ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। और इसकी खुशबू भी अच्छी होती है। देखिए अभी ये इसको मैं हाथ से छू रही हूँ और खुशबू इसकी आ रही है। तो ये बारहमासी कागजी नींबू की पहचान होती है। यदि आप इसमें भी मान लीजिए ये फल नहीं लिया हुआ, फल वाला थोड़ा और महंगा था तो हम नहीं लिए, तो अगर आपको नहीं, ऐसा नहीं समझ में आएगा तो आप फल वाला नींबू जो इस समय फला हुआ आपको मिलेगा, समझ जाइए वो बारहमासी नींबू है। तो इस तरह से ये नींबू हो गया और यह सेब है, यह है हरमन 99 से। ये ये जो है, अब हम आपको ये भी बता दें, यह एयर लेयरिंग प्लांट है। तो लगाते ही जैसे हम आपको नींबू अपना दिखाए हैं, फल देना शुरू कर देगा। और यह जो है आप जैसे ही आप उसको ग्रो बैग में लगाएँगे तो आप फल देना शुरू कर देगा। और ये देखिए ग्राफ्ट है तो ये ग्राफ्टेड पौधा, ये आप ग्राफ्ट आप यहाँ से देखिएगा, नीचे जो भी निकलेगा तो आपको हटा देना है। चाहे जब आप कोई भी पौधा ग्राफ्ट वाला दें, लें तो नीचे से हटा दें। उसके बाद इसमें ये देखिए एक ही था, उसके पास इसमें बहुत ज़्यादा ब्रांच नहीं है, फिर भी तीन चार ब्रांच हैं इसमें। तो ये जो है देसी, एक देसी सेब आता है, यह हरमन 99 अगर आप ऑनलाइन भी मंगाना चाहें तो मंगाएँ, थोड़ा महँगा पौधा है होता है, करीब ढाई सौ का हमें हमारे लोकल नर्सरी में मिला है। आप ऑनलाइन इसको मंगाएँगे तो चार पाँच सौ रुपये का यह पौधा आएगा और यह दो साल में बहुत अच्छा फ्रूटिंग करना शुरू कर देगा फ्रेंड्स। जो मार्केट में डेढ़ सौ रुपये के जी का सेब मिलता है, ये वही सेब थोड़ा छोटे वैरायटी का होता है, लेकिन बहुत ही यह हर जगह है यह सेब हो जाता है। तो आप ज़रूर छत पे अपने इस तरह का पौधा लगाइए और थोड़ा इसको लगाइए तो आपको लगाने का भी मैं बता दे रही हूँ कि कितने बड़े बर्तन में आपको लगाना है, यह भी मैं आपको बता दूँगी। तो यह देखिए, यह है करौंदे का प्लांट, यह भी जो है एयर लेयरिंग है। ये सब नींबू करौंदा, ये सब क्या होता है, एयर लेयरिंग बनता है, जैसे ब्रांच में ही उनको बना देते हैं लोग काट करके। तो इस तरह से इसे भी आप लीजिए, एक करौंदा अपने घर में होना बहुत ज़रूरी होता है। और यह है लेडी पपीता, इसको एक गमले वाला पपीता ही है और बहुत अच्छा ज़्यादा जो है फ्रूटिंग करता है, करीब पचास रुपए का एक पौधा है। तो ज़रूर आप इस तरह का पपीता अपने छत पे लगा करके अच्छा खासा हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। और यह है भगवा अनार, देखिए यह भी कोकोपीट वगैरह में, और ये इधर का ये पौधा नहीं है, यह पूना वगैरह में, पूना उना में यह पौधा होता है और इसकी बहुत बड़े साइज का यह अनार होता है। तो देखिए इसके फूल जो है लिया हुआ है, तो इसमें कितने ज़्यादा ब्रांच हैं आप देख सकते हैं। तो यह जब फूल लिया हुआ हम लाए हैं तो जब हम बड़े ग्रो बैग में इसको लगाएंगे तो ये फलना शुरू हो जाएगा। तो आप इस तरह से पौधे देख करके लीजिए, कई ब्रांचों वाला लीजिए, कभी भी सिंगल ब्रांच का पौधा न लीजिए। उसके बाद अब हम आपको ये बताएंगे कि इसको लगाना कितने बड़े बर्तन में आप लगाएंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो जैसे मान लीजिए आपके पास टब वगैरह नहीं है या रिजेक्ट बर्तन नहीं है, तो आप सबसे अच्छा ग्रो बैग, इस तरह का ग्रो बैग ले लीजिए। देखिए इस तरह के ग्रो बैग में यह पंद्रह बाई पंद्रह का ग्रो बैग है। इसमें आप जो भी फल वाला पौधा लगाएँगे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जिस तरह से देखिए यह टब है तो इससे अच्छा रिजल्ट हमें मिल रहा है, आप देख सकते हैं। उसी तरह से कम से कम आपको पंद्रह सोलह इंच के ग्रो बैग में ही इसको लगाना है, चाहे गमले में लगाना है चाहे ग्रो बैग में लगाना है। उससे छोटे बर्तन में यदि आप लगाएँगे तो आपको सिर्फ एक या दो फल मिलेगा, उससे ज़्यादा आपको मिलने वाला नहीं है। तो आप जब भी अपने छत पे कोई भी फूल या फल लगाएँ तो थोड़ा बड़े बर्तन में लगाएँ। बड़े बर्तन में लगाएँगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और शुरुआती दौर में उसमें सिर्फ नीचे थोड़े से पत्ते वगैरह डाल दें, मिट्टी, गोबर, थोड़ा एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच चूना मिला करके सभी चीज़ को आपस में मिक्स करके बस पौधे लगा दें। बाकी आपको चार छः महीने तक उसे कुछ देने की ज़रूरत नहीं है। जब पौधा आपके यहाँ और ब्रांच दे दे, बड़ा हो जाए, तब आप उसमें घर की जो मैं बताती रहती हूँ, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिससे आप अच्छा खासा रिजल्ट ले सकते हैं, तो आप डालते रहिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो है न कमाल का चीज़, आप छत पे सिर्फ फूल के पौधे न लगाएँ, उसके साथ फल के, सब्जियों के और बहुत सारे पौधे लेकर के आप इंजॉय करिए। और जब भी छत पे आइए तोड़ करके नेचुरल चीज़ को खाइए आराम से और स्वस्थ रहिए, अपने परिवार को स्वस्थ रखिए। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, अपने पौधों का ध्यान रखिए और इसी तरह का पौधा चयन करके खरीदिए। हो सके तो वीडियो को लाइक करिए और शेयर कर दीजिए फ्रेंड सर्किल में, ताकि जिसको नया करने आए वो ज़रूर करे। तो फिर thanks for watching.